हरियाणा की राजनीति में एक बार फिर से अनिल विज के बयान से खलबली मच गई है। दरअसल कैबिनेट मंत्री अनिल विज ने कार्यकर्ता धन्यवाद कार्यक्रम में सनसनीखेज आरोप लगाया और अंबाला प्रशासन को भी जमकर खरी खोटी सुना डाली। अनिल विज ने आरोप लगाया कि उनकी हत्या की साजिश रची गई और साथ ही प्रशासन ने उन्हें चुनाव में हरवाने की कोशिश की। ऐसे में सवाल उठ रहा है कि क्या सीएम की कुर्सी नहीं मिलने से अनिल विज आहत हैं और सनसनीखेज आरोप लगा रहे हैं। आपको बता दें कि सोमवार को अंबाला में परिवहन और बिजली मंत्री अनिल विज ने कार्यक्रम के दौरान सभी कार्यकर्ताओं का धन्यवाद किया और कहा कि चुनाव के दौरान लोग उन्हें छोड़कर विपक्ष के साथ मिल गए थे। ऐसे लोगों पर हमला करते हुए अनिल विज ने बोला कि उन्होंने ऐसे लोगों को गद्दार कहकर अपने कार्यक्रम में आने से मना कर दिया। विज ने बीजेपी के जिला कोषाध्यक्ष आशीष तायल के मंच से नाम लिया और कहा कि उन्होंने चुनाव के दौरान उनके खिलाफ साजिश रची थी। विज ने प्रशासन पर भी चुनाव के दौरान उन्हें मरवाने के आरोप लगाए और कहा कि प्रशासन मुझे हरवाना चाहता था। इसके साथ ही मंत्री अनिल विज ने जीना यहाँ मरना यहाँ इसके सिवा अब जाना कहाँ गाने से अपने संबोधन का आगाज किया। इस दौरान उन्होंने माना कि जेब से फकीर हैं फिर भी यारों दिल के हम अमीर हैं गीत भी गाया। इसके बाद विज ने सनसनीखेज आरोप लगाते हुए कहा, ये चुनाव खास था। चुनाव के दौरान कुछ लोगों ने गद्दारी करके हमें नुकसान पहुंचाने की कोशिश की। उन्होंने कहा कि वह 10 साल मंत्री रहे, लेकिन कुछ लोग मौका आया तो दूसरी तरफ कूद कर चले गए। विज ने कहा कि मैंने तो पहले ही मीटिंग में कह दिया था, जिसने जाना है चले जाओ, दाम भी अच्छे मिल रहे हैं, लेकिन मैं किसी को मनाने नहीं जाऊंगा। विज बोले कि अगर मेरे साथ 10 सच्चे कार्यकर्ता भी रह जाएंगे तो मैं उनके दम पर चुनाव जीत कर दिखा दूंगा। फिलहाल मंत्री विज ने जिस तरह से कहा कि चुनाव के दौरान बहुत तरह के खेल खेले गए जिनका मकसद उन्हें हराने का था। विज ने भाजपा जिला कोषाध्यक्ष आशीष तायल पर गद्दारी का आरोप भी लगाया। यहां तक कि विज ने उनके खिलाफ सभी सबूत होने का दावा भी किया।